तिरे पनवान दिन, 53rd day, 40, कानून, law एक, उस पर खून का हिल्जाम लगाया गया दो, वो दो दिन जेल में रहा तीन, उसने इस घटना की रिपोर्ट पुलिस को दी चार, अपराधी बरी कर दिया गया पाँच, वो फरार हो गया छे, वो जमानत पर छोड़ दिया गया है साथ, शहर में बद अमनी फैली हुई है आठ, तुमने गयर कानूनी काम किया है यॉर अक्टर इलीगल नौ, इंसाफ का यही तकाजा था जस्टिस डिमांड़ इट दस, आप मेरे गवा हैं यू आप मेरे गवा हैं ग्यारा, ये गानून के खिराफ है यॉर ये गानून के खिराफ है बारा, वो बिलकुल बेगुना है ये इस इनुसेंट तेरा, आप ही इंसाफ करें ये सब नकली दस्तावेज हैं ये सब नकली दस्तावेज हैं पंद्रह, उसने मेरे विरुद्ध केस किया ये फाइल अ सुट अगांसे प्रश्न किये 17. आजकल मुकद में बाजी बढ़ गई है 18. पुलिस इस विशे में चानबीन कर रही है 19. मैंने उसके वरुद्ध क्रिमिनल केस कर दिया 20. मजिस्ट्रेट ने अपराधी पर अपराध लगा दिया 21. आंत में अभियुक्त और अभियोग करने वाले ने समझोता कर लिया 22. उसको मृत्यु दंड मिला 23. जूरी ने अभियुक्त के पक्ष में निर्णे दिया 22. उसको मृत्यु दंड मिला 24. खुनी को फांसी मिल चुकी है 25. कानून न जानना कोई बहना नहीं 26. जज ने चोर को सजा दी 27. मुकदमे का क्या फैसला हुआ 28. वो चश्मदीद गवा है 29. वो कानून का मानने वाला है 30. इंसाफ में देर का मतलब अंधेर है 31. सफाई के वकील ने बहुत बढ़िया पैरवी की 31. रेडियो, टीवी, डाक खाना 32. एक, मैंने रंगीन टेलिविजन खरिदा है 32. आपका टीवी चल रहा है 33. मेरा रेडियो बंध है 4. समाचार सभी स्टेशनों से एक साथ प्रसारित होते है 5. मैं टीवी देखने का बड़ा शौकीन हूँ 6. अब चैनल जी लगा दो 6. डाकिया चिठिया चांट रहा है The postman is sorting out the letters 8. अगली डाक साथे चार बजे निकलेगी 9. डाक दिन में दो समय बठती है 10. मैंने पचास रुपए मनी ओडर द्वारा भेजे 11. रजिस्टर पैकेट पर पूरे टिकट नहीं है The registered packet needs more stamps 12. कृपया मनी ओडर के रसीद भेजना Please acknowledge the money order 13. टेलिविजन का हमारे जीवन में बहुत महत्यपूर्ण योगदान है The television plays an important role in our daily life 14. मेरा रेडियो बड़ी साफ आवाज पकड़ता है My radio has a very clear reception My radio has a very sharp reception 15. क्या तुमने पार्सल का भजन कर लिया है Have you weighed the parcel? 16. मुझे डाग खाने से कुछ लिफाफे तथा Inland Sheets खरिदने है I have to buy some envelops and inland sheets from the post office 17. इस चैनल में गलबड़ी है This channel is disturbed 18. तुमने इसे ठीक से तून नहीं किया है You haven't tuned it properly Prisht 114 19. डाक विभाग के कर्मचारी हरताल पर है The workers in the postal department are on strike 20. इस पत्र पर कितने की टिकट लगेगी? What will the stamp on this letter cost? Yad रखे Remember Here's a good government after decades आज कई दशकों के बाद अच्छी सरकाल बनी है G-O-V-E-R-N Govern से excitement, जोश, सेटल से settlement, निपटना, आग्यू से argument, तर्क यहां A-R-G-U-E की E का लोप हो गया है A-R-G-U-E-A-R-G-U-E-A-R-G-U-E-N-T argument, तर्क He is a civil servant, वह एक अधिकारी है, इस वाक्य में servant संग्या है अंत में A-N-T वाली कुछ और संग्या है Accountant, लेखापाल, applicant, प्रार्थी, consonant, व्यांजन, defendant, प्रतिवादी, merchant, सौधागर आदी उपर दिये गए शब्दों में servant, defendant तथा accountant जैसे शब्द क्रमश, serve, defend तथा account में A-N-T तथा apply में C-A-N-T लगाने से बने है पर कुछ शब्द जैसे merchant और consonant अलग है किसी दूसरे शब्द में जोडने से नहीं बने है इसी तरह important के अंत में A-N-T है पर यह संग्या नहीं, विशेशन है, याद रखिएगा प्रेश्ट 155